वंदे मातरम साथियों, 2024 के इलेक्शन के आंकड़े एग्जिट पोल के माध्यम से आना स्टार्ट हो चुके हैं। अलग अलग चैनलों ने अपने अपने तरीके से एग्जिट पोल को दिखाना स्टार्ट कर दिया है, शुरू कर दिया है। क्या होता है एग्जिट पोल, 2024 में किसकी सरकार आ रही है, विपक्ष क्यों जो है वो इलेक्शन में आगे नहीं बढ़ पा रहा है, क्या कारण है, वो मैं अपने तरीके से आपको समझाने का प्रयास करूंगा। दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो 2024 का जो इलेक्शन है उसकी जो वोट खुलने की तारीख है वो आप लोग जानते हैं कि 4 जून में ये खुलेंगे और 4 जून में आपको पता लग जाएगा कि सरकार किसकी बन रही है, BJP या कांग्रेस की, एनडीए या इंडिया की। तो दोस्तों यहां पर मैं आप लोगों को थोड़ा सा जो चैनलों ने जो अपने अपने पोल्स में बताया है, एग्जिट पोल्स में क्या क्या आंकड़े रखे हैं वो आपको दिखा देता हूं। तो यहां पर BJP लगातार कह रही थी कि हमारा आंकड़ा अबकी बार 400 पार का रहेगा, अबकी बार 400 पार, आप लोग देख रहे होंगे और सुन रहे होंगे लगातार। तो यहां पर न्यूज चैनलों ने भी अपने एग्जिट पोल में बता दिया है कि 400 पार का आंकड़ा ही जाएगा। क्या है सच्चाई मैं आपको बता दूंगा, जरा रुकना। देखो यहाँ पे इंडिया टुडे करके है एक जो है एक्सिस माई इंडिया, ये 361 से 401 का आंकड़ा दिखा रहा है एनडीए का। एनडीए मतलब हम लोग कह सकते हैं BJP, और यह इंडिया, इंडिया मतलब कांग्रेस, ठीक है, इंडिया अलायंस है और यहाँ पे एनडीए अलायंस है, ये अलग अलग है दोनों, आप लोग समझना। और अन्य जो है वहां ये दिखा रखा है। तो यहां बताया जा रहा है कि 361 से 401 तक तो BJP की यानी कि एनडीए की होंगे और 131 से 166 जो है वो इंडिया यानी कांग्रेस की रहेंगी। और यहां 8 से 10 सीटें अदर की हैं। इसके अलावा अलग अलग जैसे सी वोटर है वो 353 से 383 दिखा रहा है एनडीए की, और एक सौ बावन से 182 दिखा रहा है यहाँ पे कांग्रेस यानी इंडिया की। उसके बाद दोस्तों टुडेज चाणक्य करके है वो 385 से 415, देखो 415 तक का आंकड़ा यहाँ पे छू रहा है, और 96 से 118 दिखा रहा है कांग्रेस की, अन्य की 27 से 45। ऐसे ही हम लोग बात करें सीएनएक्स, सीएनएक्स भी देखो 371 से 401 तक का आंकड़ा दिखा रहा है और यहाँ 109 से 139 का आंकड़ा, अन्य में 28 से और 38 तक का आंकड़ा। ऐसे ही ईजीटी है वो भी 358 का आंकड़ा दिखा रहा है, ठीक है, पोल्स ऑफ पोल्स 379 का आंकड़ा दिखा रहा है। अब यहाँ पे समझना टोटल जो सीट्स हैं वो 543 सीट हैं, उनमें से कुछ इस तरीके से बता रहा है कि 400 पार जाएंगी BJP की सरकार की जो या एनडीए की सरकार की। अब देखो यहां समझो जरा, दूसरा और भी अलग अलग चैनल है जैसे news 24, news 24 जो है वो टुडेज चाणक्य करके है जो 400 दिखा रहा है। देखो 400, ये भाजपा है, ये कांग्रेस है, ये अन्य है, तो 107 यहां कांग्रेस की दिखाई जा रही है। ये क्या है कि जैसे एग्जिट पोल करवाते तो न्यूज चैनल है, लेकिन ये एजेंसीज को रखते हैं, अलग अलग एजेंसीज को। जैसे यह news 24 टुडेज चाणक्य को रखा है एग्जिट पोल्स करवाने के लिए। ऐसे ही इंडिया टुडे, इंडिया टुडे उसने क्या किया है, एक्सिस माई इंडिया को जो है हायर किया है। ये 361 से 401 दिखा रहे हैं BJP यानी भाजपा के, और 131 से 166। यानी कई सिचुएशन में आप समझिए, जैसे एबीपी है, है ना, इंडिया टीवी है, टीवी नाइन है, रिपब्लिक है, ठीक है, रिपब्लिक भारत, उसके बाद जन की बात है, रिपब्लिक भारत है, ठीक है, या टाइम्स नाउ है या इंडिया news है, न्यूज नेशन है, इसमें आप लोग देखो किसी में भी तीन सौ तीन सौ से कम नहीं है, यानी साढ़े तीन सौ से ऊपर है। अप्रोक्स आंकड़ा हम लोग माने तीन सौ तिरपन, तीन सौ इकहत्तर, तीन सौ बयालीस, तीन सौ उनसठ, तीन सौ बासठ, तीन सौ तिरपन, तीन सौ अट्ठावन, तीन सौ इकहत्तर, तीन सौ बयालीस, यानी तीन सौ, साढ़े तीन सौ से कम का आंकड़ा कहीं भी नहीं होने वाला। यहां बता रखा है कि BJP का 350 से ऊपर ही आंकड़ा रहेगा। अच्छा, मैं भी यही मान के चलता हूं कि साढ़े तीन सौ के आसपास सीट आनी तय है BJP की, आना तो BJP की सरकार को है इस बार भी। अब देखो कुछ मुद्दों पर हम लोग बात करते हैं। जैसे सबसे पहले बात करते हैं, क्या ये एग्जिट पोल हमेशा सच बोलते हैं? नहीं, हमेशा तो बिल्कुल सच नहीं बोलते। एग्जिट पोल की शुरुआत 1952 से हुई थी। हालांकि ये समझना, जैसे हम वोट डालने गए कहीं भी, किसी भी पोलिंग बूथ पे हम लोग वोट डालने के लिए गए, अब हम 20 30 40 लोग वहां पे वोट डाल रहे थे। ये लोग क्या करेंगे, किसी एक से पूछेंगे भाई यहां पर किसका जो है वो आंकड़ा ज्यादा है, कौन ज्यादा वोट दे रहे हैं और तुम किसको वोट दे के आए हो। उनसे नॉर्मल सी जो बातें होती है वो पूछते हैं, उस हिसाब से पूछ करके ये चीजों को आगे बढ़ाते हैं, ठीक है। और ये हर पोलिंग बूथ पे भी नहीं जा सकते क्योंकि इतनी मैन पावर नहीं है कि सबके पास जाना। साउथ में ऐसी ऐसी जगह है जहां न्यूज चैनल हर जगह नहीं पहुंच सकते, हर बूथ पे नहीं पहुंच सकते, हर समय नहीं पहुंच सकते। तो इसलिए क्या है, कई जगह पर जो नॉर्मल सी जगह है उनसे उठा करके, यानी बहुत जगह पहुंचते हैं, उनसे उठा करके इन, इन जो टारगेट्स हैं या जो रिजल्ट्स हैं वो दिए जाते हैं। और ये रिजल्ट जब पूरे के पूरे हर क्षेत्र में जाकर के, जैसे आप मान लो आज लास्ट वोटिंग आज थी, तो ये आज के बाद लास्ट वोटिंग के बाद अपना रिजल्ट बताना शुरू करेंगे। ऐसा नहीं कि पहले दिन से वोटिंग हो रही है उसी दिन से रिजल्ट या एग्जिट पोल बताना शुरू कर दें, नहीं, लास्ट जिस दिन एंड होगा, लास्ट चरण होगा, उसके बाद ये जो है अपने रिजल्ट्स बताना शुरू करते हैं। अच्छा, 2004 में इलेक्शन हुआ था और 2004 में एग्जिट पोल्स ने बताया था कि भाई साहब BJP की सरकार बनेगी। उस समय अटल बिहारी जी जो है वो प्रधानमंत्री बनेंगे, लेकिन बिल्कुल ऐसा नहीं हुआ। एग्जिट पोल तो बता रहे थे BJP की सरकार बनेगी, लेकिन मनमोहन सिंह जी जो है उस समय प्रधानमंत्री बन गए थे। 2004 की बात बता रहा हूं। तो हमेशा ऐसे ही बांग्लादेश में भी हुआ था, बांग्लादेश में भी एग्जिट पोल कुछ और बता रहे थे, सरकार किसी और की आई। तो ऐसे एग्जिट पोल हमेशा सच नहीं होते। लेकिन प्यारे साथियों यहां देखिए, कोई एक कंपनी या एक न्यूज चैनल नहीं बता रहा है, सारे के सारे वो है सेम के सेम आंकड़े रख रहे हैं। तो यहां पर हंड्रेड परसेंट इनको रॉन्ग कहना भी गलत होगा साथियों, ठीक है। इस बीच आप लोग समझना, ये 1952 जो बता रहा हूं, 1957 है ये, आई थिंक उन्नीस सौ सत्तावन से एग्जिट पोल की शुरुआत हुई थी। एग्जिट पोल की ध्यान रखना, ठीक है, उन्नीस सौ सत्तावन से। उसके बाद प्यारे साथियों मैं आपको थोड़ा सा और बता देता हूं कि यहां पर जो है अब की बार जो इलेक्शन हुआ है उसमें कहीं ना कहीं दोस्तों थोड़ी सी ये भी परेशानी रही है कि जो इलेक्शन करवाया गया है वो गर्मियों के समय में करवाया गया है। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं कि अब की बार जो वोटिंग हुई है वो केवल अप्रोक्स 60% हुई है, यानी कि 60% के लगभग वोटरों ने जो है वोट किए हैं। बाकी के जो 40% लोग हैं उन्होंने वोट क्यों नहीं किए, उनमें से जो मैक्सिमम अगर पूछें कि आपने वोट देने क्यों नहीं गए थे, कि यार बहुत गर्मी थी इसलिए नहीं गया। तो मैं ये चाहूंगा कि आगे से कभी भी वोट हो तो ऐसे मौसम में वोट होने चाहिए कि ना ज्यादा ठंड हो ना ज्यादा गर्मी हो, ठीक है। क्योंकि अपना जो ये रीजन है नॉर्थ से लेकर के साउथ के शुरुआत तक ये पूरा रीजन जो है वो गर्मी में बहुत ज्यादा परेशान होता है और सभी लोग वोट करना तो छोड़ो, घर से बाहर निकलना ही नहीं चाहते हैं। तो दोस्तों ये जो है अक्टूबर सितंबर ऐसे महीने में होना चाहिए जहां मौसम थोड़ा सा बढ़िया हो। इसके अलावा ये तो पहली बात रही कि साठ परसेंट वोटरों ने वोट किए। अब बात आती है कि दोस्तों यहां पर क्या सरकार वाकई में BJP की बनने वाली है और अब बनने वाली है तो कितनी लगभग सीट मान के चलें। तो देखो आंकड़ा, मैं भी आंकड़े के थ्रू बताऊंगा, आप भी केवल परसों तक वेट कर लीजिए। 4 जून को तो भाई साहब पानी का पानी दूध का दूध हो जाएगा, यानी दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। कौन प्रधानमंत्री बनने वाला है, किसकी सरकार बनने वाली है, हालांकि ये क्रिस्टल क्लियर हो चुका है किसकी सरकार है, लेकिन प्यारे साथियों और चार तारीख तक, चार तारीख तक क्लियर हो जाएगा। अब मान के चलिए मैं किसी एक पर्सन को वोट दे रहा हूं, एक किसी पार्टी को वोट दे रहा हूं, तो मुझे लास्ट तक ऐसा लगेगा कि यही जो है जीतेगी और यही प्रधानमंत्री बनेंगे और यही भैया आगे जो है शासन करेंगे। लेकिन दूसरा व्यक्ति अगर उसने किसी और को वोट दिया है तो लास्ट तक वो समझेगा कि भाई साहब उसका जो है प्रतिनिधि जीत रहा है, उसका जो नेता है वो जीत रहा है। हालांकि सच्चाई ये है कि BJP ही इस बार सरकार बना रही है अपनी, और कम से कम बता रहा हूं, कम से कम जो सीट्स की संख्या होगी वो 350 रहेगी और अधिक कितनी भी हो सकती है, 400 तक भी जा सकती, 400 तक तो नहीं जाएगा, लेकिन हाँ 300 से प्लस शायद रहे सीटें। ठीक है, इसके बाद साथियों विपक्ष के जो है वो मैं बहुत सारे इंटरव्यू देख रहा था, मैंने एक नहीं, लगातार जिस दिन से वोटिंग स्टार्ट हुई है कम से कम मैंने ना राहुल गांधी जी के कम से कम बता रहा हूं सैकड़ों जो है वो इंटरव्यू देख लिए और सैकड़ों वीडियोस देख लिए। इनके पास कुछ खास ऐसे मुद्दे नहीं है, समझ रहे हो, कुछ कुछ मुद्दे नहीं। जैसे देखो अब मैं BJP की रणनीति को समझ समझाता हूं आपको। इनकी क्या है ना, साइकोलॉजी बड़ी तेज है इन लोगों की। मतलब जैसे इन्होंने एक नारा दिया abaki bar 400 पार, समझ रहे हो, abaki bar 400 पार। अब सोचो इसको, abaki bar 400 पार, मान लो कि अगर मैं वोट देना नहीं चाहता BJP को, लेकिन मैं दिन रात यही सुन रहा हूं अबकी बार 400 पार, अबकी बार 400, मेरे को क्या लगेगा, अरे यार दूसरी किसी पार्टी को वोट देना बेकार है यार, इसके 400 पार होने वाले हैं, तो इसको ही जो है वोट दे दो, क्यों बेकार में गड्ढे में डालो अपने वोट को ना। मानसिकता तो व्यक्ति की है, हाँ या ना। चलो, तो ये इनकी जो है क्या है, एक साइकोलॉजी है। अब इस पे क्या है, मैंने राहुल गांधी जी को देखा, वो क्या करें, अरे नहीं 400 पार कैसे हो जाएंगे, नहीं हो सकते, अरे वो तो इतना लंबा लंबा झूठ बोलते हैं, इतना बड़ा बड़ा झूठ बोलते हैं, भाई 400 पार नहीं हो सकते। ये आपके कुछ भी ना, ये कुछ बात नहीं हुई कि 400 पार नहीं हो सकते। आप कुछ ना कुछ ऐसे मुद्दे रखिए जो वाकई में है। रियलिटी से बता रहा हूं कि अगर आज विपक्ष सही से बैठ करके ढंग से अपने डिसीजंस लेने की क्षमताएं और अपने सही क्राइटेरिया चुने तो शायद जो है लोग समझदार हैं, आपकी बात को समझें। क्योंकि दोस्तों आज वो समय नहीं है जो आज से 20 साल पहले था या 25 साल पहले था। आज डिजिटल दुनिया का जमाना है, हर व्यक्ति एक दूसरे को जानता है कि कौन क्या है हमारे लिए और कौन क्या कर सकता है देश के लिए। समझना, अगर एक राज्य सरकार है और एक केंद्र सरकार है, हम लोग ये भी जानते हैं कि राज्य में किसकी सरकार हमें चाहिए और केंद्र में हमें किसकी सरकार चाहिए।
प्यारे साथियों, यहां भी बड़ा चेंजिंग हो जाती है। हो सकता है कि हमें राज्य में कोई दूसरी पार्टी हो जिसकी सरकार जो है हमें फायदा दे सकती हो, तो आज की जनता उस पार्टी को चुनेगी। और हमें लगता है कि राज्य में, राज्य के अलावा केंद्र में कोई पार्टी ऐसी है जो केंद्र के लिए बढ़िया रहेगी, तो हम उसको चुनेंगे। क्योंकि हम किसी, ना तो भाई साहब नरेंद्र मोदी जी के हम लोग फैन हैं कि हम इनके दीवाने हैं, ये गलत करेंगे तो भी हम इनके साथ हैं, ना हम राहुल गांधी से इतनी जो है दोस्ती रखते हैं कि यही बस सही करेंगे। भाई जो सही करेगा हम डेफिनेटली उसके साथ हैं। और केवल मैं नहीं, देश का युवा, देश का हर वो व्यक्ति जो समझदार है वो उसी व्यक्ति के साथ होगा जो देश का और राज्य का और वहां के रहने वाली जनता का भला सोचेगा, अच्छा सोचेगा। मेरे हिसाब से रहना भी उसके साथ चाहिए। अब देखो यहां पर हालांकि मैं ये चाहता हूं कि हर पांच साल के बाद जो है वो सत्ता चेंज होनी चाहिए, तभी व्यक्ति अच्छा काम कर सकता है। हालांकि अगर विपक्ष के पास कोई मुद्दे ना हो तो शायद ऐसा भी होता है कि कई साल तक दूसरी पार्टी रूलिंग करती रहे, रूल करती रहे, शासन करती रहे। तो कोई जरूरी नहीं है कि हर पांच साल के बाद उतर ही जाए। आपके काम को भी देखा जाता है, हर चीज को देखा जाता है। आज सारी चीजें मोस्टली प्रक्रियाएं एकदम एकदम एक तरीके से हम कह सकते हैं क्लियर हैं, पारदर्शी हैं, ठीक है। हालांकि 4 जून को पता लग ही जाएगा कैसे कैसे होना है, क्या होना है, ठीक है। और BJP का जो कॉन्फिडेंस लेवल है ना वो बहुत हटके है भाई। ये विपक्ष को सोचना पड़ेगा, समझना पड़ेगा और अपनी रणनीतियों को थोड़ा सा चेंज करना पड़ेगा। तो ये पूरी कहानी थी दोस्तों, ठीक है। बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका। आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइए कि सरकार किसकी बन रही है। हालांकि कल कल का और इंतजार कर लीजिए, परसों खुद ही पता लग जाएगा। जय हिंद, वंदे मातरम साथियों।